Chocolate brownie with vanilla ice cream and chocolate sauce. देखने में जितना बढ़िया लग रहा है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है। और आप इसे बना सकते हैं सिर्फ एक मिनट में। आज हम चॉकलेट ब्राउनी बनाएंगे एक मिनट में और घर पर रखे कुछ सामान से ही। और Vanilla Icecream की रेसिपी मेरे चैनल पर पहले ही दी गई है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बाउल लिया है। आप चाहें तो कोई कप भी ले सकते हैं, बस आप ध्यान रखें कि वो माइक्रोवेव सेफ होना चाहिए। इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालकर इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब मेज़र करने के लिए मैं ये मेजरिंग स्पून यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप ये जो नॉर्मल चम्मच होते हैं जिससे हम खाना खाते हैं, आप चाहें तो इसे भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पर एक बाउल लिया है, इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच मैदा, एक चम्मच cocoa powder डालेंगे, दो बड़े चम्मच powdered sugar डालेंगे और एक चुटकी नमक डालेंगे। नमक हम इसलिए डालते हैं क्योंकि किसी भी मीठी चीज़ में थोड़ा सा नमक डालने से उसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है। और अब हम इसमें एक चुटकी या एक पिंच baking powder डाल रहे हैं। और अब हम इसमें थोड़े से अखरोट के टुकड़े डाल देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप ड्राई फ्रूट नहीं पसंद करते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें वेट ingredients यानी गीले सामान डालेंगे। सबसे पहले हम डाल रहे हैं इसमें एक चम्मच ऑयल। अगर आप घर के खाने वाले चम्मच से नाप रहे हैं तो आप दो चम्मच डालें, क्योंकि वो डीप नहीं होता, थोड़ा सा फ्लैट होता है। और अब हम इसमें तीन चम्मच दूध डाल देंगे। साथ ही इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच vanilla essence डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें एक से दो चम्मच डार्क चॉकलेट डाल रहे हैं। गर्मी की वजह से काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। अगर आपने फ्रिज में रखी हुई है तो आप इसे पहले थोड़ा सा मेल्ट कर लें, उसके बाद आप इसमें डालें। और अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और डार्क चॉकलेट डालना भी टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास ना हो या आप ना डालना चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और ये देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसे ग्रीस किए हुए इस बाउल में डाल देंगे। इसके ऊपर थोड़े से अखरोट के टूटे हुए टुकड़े डाल देंगे। और अब इसे माइक्रोवेव में रखेंगे और माइक्रो सेटिंग पर ही एक मिनट के लिए बेक कर लेंगे। और कभी-कभी जो बर्तन की डेप्थ होती है या फिर माइक्रोवेव की हीट में वेरिएशन हो सकता है, तो हो सकता है आपको एक मिनट लगे या हो सकता है कभी-कभी डेढ़ मिनट भी लग सकता है, तो आप इसे चेक कर लें। और मैंने इसे एक मिनट ही बेक किया है और ये देखिए कितनी परफेक्टली अच्छे से बेक हो चुकी है, अच्छे से राइस भी हो चुकी है। और अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो अगर आप इसे गैस पर बनाना चाहते हैं तो गैस पर बनाने के लिए हमने सेम मेज़रमेंट से ही ये बैटर तैयार किया है और एक अलग बाउल में हम ये डाल देंगे। इसके ऊपर हम थोड़े से काजू के टुकड़े और थोड़े से अखरोट के टुकड़े डाल देंगे इस तरह से।
और अब गैस पर हम ये एक पैन रखेंगे गरम करने के लिए, तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए हम इसे प्री हीट कर लेंगे। और अब इसका ढक्कन हटाएंगे, इसके अंदर एक वायर रैक रखेंगे और इसके अंदर ये बाउल रख देंगे हम और इसे ढक देंगे। और ढककर तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर बेक करेंगे। बीच-बीच में आप ढक्कन हटाकर ना देखें, इस तरह से हटाने से इसमें से हीट निकल जाती है और जो भी आप केक या ब्राउनी बनाएंगे वो सिंक हो जाती है, यानी वो नीचे की तरफ बैठ जाती है। तभी आपको लगता है कि आपकी ब्राउनी या केक ज़्यादा फूलता नहीं है। अब ये जो ब्राउनी हमने माइक्रोवेव में बनाई थी हल्की सी ठंडी हो गई है, तो मैं आपको इसे दिखाती हूँ। ये देखिए अंदर से कितनी बढ़िया बनी है, कितनी गुई है, काफ़ी चॉकलेटी है और फ्रेंड्स ये वाकई में ही बहुत टेस्टी है। और ये देखिए इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं। और अब मैं इसे सर्व कर रही हूँ Vanilla Icecream के साथ और साथ ही थोड़ा सा ऊपर चॉकलेट सिरप डाल देंगे। ये भी टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं। ये हर तरह से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है। तो आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नई वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई-नई रेसिपीज़ के लिए। और पूरे 20 मिनट हो चुके हैं। अब हमने जो गैस पर रखी थी वो भी देख लेते हैं। ये देखिए अच्छे से राइज़ हो चुकी है, पर हम इसे पहले चेक कर लेंगे टूथपिक डालकर। ये टूथपिक बिल्कुल क्लीन बाहर आ रही है, तो इट मीन्स ये अच्छे से बेक हो चुकी है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। और ये देखिए अंदर से आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रही है, कितनी चॉकलेटी, कितनी गुई है। और गैस पर बेक करने में 5 से 10 मिनट का फ़र्क हो सकता है। कभी आपका 5 से 10 मिनट जल्दी बन जाएगा या फिर लेट भी बन सकता है, क्योंकि कई बार बर्तन का तला भारी या हल्के होने पर या फिर गैस का फ्लेम पर भी डिपेंड करता है बेकिंग का टाइम। तो आप इस बात का ध्यान रखें।